रेखा और संजे दत ने फिल्म जमीन आसमान में साथ काम किया था कहा चाता है कि फिल्म के सेट पर संजे और रेखा काफी नजदीक आ गए थे वो एक दूसरे के साथ काफी समय बिताने लगे थे ये बात सुनील दत को भी पता चली तो वो बहुत नाराज हुए सुनील दत ने संजे दत को समझाया कि वो इन सब चीजों से दूर रहें फिर भी संजे दत नहीं माने सुनील दत के समझाने के बावजूद संजे दत ने रेखा से चुपचाप शादी कर ली शादी की बाद जब सुनील दत के कानों तक पहुची तो वो बहुत गुस्से में आ गए और इस बार उन्होंने रेखा से बात करने का निर्णय लिया रेखा को बुला कर उन्होंने संजेदत से दूर रहने की सला दी इसके बाद रेखा ने खुद ही संजेदत से दूरी बना ली रेखा और संजेदत की ये लव स्टोरी उन दिनों एक लीडिंग मैगजीन के आर्टिकल में छपी थी और अब ये कहा जाता है कि रेखा आज भी जो संदूर लगाती है वो संजेदत के नाम का ही होता है अब इस बाद में कितनी सच्चाई है ये तो रेखा ही जाने अब इस बाद में कितनी सच्चाई जाने